नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल प्लैनेट ओफ टेल्स पर मैं महिमा, आज आपको सुनाने जा रही हूँ मालती जोशी द्वारा लिखी हुई कहानी आखिरी शर्त दोपहर के चिलचलाते धूप में दीदी हाफते हुए घर में दाखिल हुई और छूटते ही बोली, जरा जल्दी से तयार होतो जा, सराफे तक चलना है इतनी भी क्या जल्दी है, जरा बैटकर अपनी सांस तो सीधी कर लो जपताल में चल रही है, चलने दो, अब दो महिनी तक मेरे पास इस मरी सांस के नकरे उठाने का समय नहीं है अरे इतनी कम महलत दी है, उन लोगों ने कि मेरा तो सूचकर ही दम निकलता जा रहा है पता नहीं कैसे क्या होगा, अब देखो न, परसों फलदान है और आप तक दूले की अमूठी का पता तक नहीं है पहेलिया तो मत बुझाओ दीदी, मैंने उनकी मेल ट्रेन को बीच में ही रोक कर पूछा ये तुम किसकी शादी की बात कर रही हो लो और सुनो, दीदी ने तुनकर कहा, मेरे कोई दस-पांच लड़किया है मैं तो अवाक रह गई, बड़ी देवाद मेरी आवाज फूटी दीदी, क्या सच मुझ तुम मदू की शादी कर रही हो क्यों, तुम्हें इतना ताज़ुप क्यों हो रहा है दीदी ने तियोरी चड़ा कर पूछा मदू अब दूद पी दी, बच्ची तो रही नहीं इस उमर में तो मैं मदू की माँ बन गई थी अग तब ही तो चालिस की होते होते सास बनने जा रही हो खेर, तुम अपनी बात रहने दो तुम मदू की तरह स्कॉलर नहीं थी तुम्हारे सामने कोई कैरियर नहीं था लेकिन जरा अपनी बेटी की बारे में तो सोचो उसकी प्रीलिम की परिख्षा सर पर है इस हंगामे के बीच लड़की क्या खाक पड़ पाईगी दीदी, तुम्हारी लड़की IAS की तयारी कर रही है तुमने क्या उसे मामूली BAME का इंतहान समझ लिया है अरे भाड में गया तुम्हारा IAS तुम्हीं लोगों ने उसका दिमाग खराब किया हुआ है अरे वहा, तुम्हारी गोल्ड मेडलिस्ट बिटिया की होसला अब जाई भी गुना हो क्या हर साल विचारी मेरेक लाती रही है ऐसी जहीन लड़की IAS ना बनेगी तो और कौन बनेगा हम तो बड़ी आशा लगाए थे कि अपने परिवार में भी कोई कलेक्टर बनेगी और उस कलेक्टर ने के लिए हम कमिशनर दूला कहां से लाएंगे यह भी सोचा है तो क्या सिर्फ इसलिए तुम इतनी ब्रिलियन्ट लड़की का केरिया चोपट कर दोगी यह तो अन्याय है दीदी अन्याय नहीं समझदारी है एक बाग करियर बन जाने पर क्या यह लड़कीया हाथ आती है तम इनके पर निकल आते हैं लेकिन दीदी अब लेक्चर ही जाटती रहोगी या उठोगी भी सारा मूर्ट चौपट कर दिया यह तो हुआ नहीं कि बधाई ही दे देती घर बर के बारे में पूच्ताच ही कर लेती बस अपना ग्यान भगाने बैठ गई छोटी बहनों का यही तो कर्तब बे होता है एक मैं ही पागल थी जो धूप में भागी भागी यहां आई भाशन सुनने को दीदी के तेवर देखकर मैंने चुपचाप अपना आक्रोश गटक लिया और कपड़े बदलने लग गई मुश्किल से दस मिनट लगे होंगे लेकिन सड़क पर आने के बाद ध्यान आया कि दीदी का पारा अभी उतरा नहीं वैसे उन्हें मनाना ऐसा मुश्किल भी नहीं था मैंने बस थोड़ी सी उत्सुकता जता का दूले का पता ठिकाना पूछ लिया और दीदी का सारा गुसा उड़ंचु हो गया घंटे वर्से वो जैसे इसी अफसर की प्रतिक्षा में थी एक बार जो शुरू ही तो बस बोलती ही चली गए होने वाले दामाद की पूरी वन्शावली मुझे सुना दी गई फिर बड़े मनयोग से उन्होंने यह बताया कितनी खूजबीन के बाद ये हीरा उनके हाथ लगा है मधू ने पूर्ग जनम में बड़े पुन्नी किये होंगे नहीं तो इतनी बड़ी जगे की तो वे कलपना भी नहीं कर सकते थे कैसे कैसे धनी मानी लोग रिष्टे की आस लगाए बैटे थे धेर सा दान भहेज हर कहीं से मिल रहा था पर लड़के ने मधू को देखा और बस सारे फोटो वापस कर दिये यह दामात प्रसंग पूरे रास्ते चलता रहा प्रशंसा के लिए दीदी को जैसे शब्द ही नहीं मिल रहे थे पर मेरा मन पूरे समय मधू में ही अटका रहा बिचारी लड़की भविश्य को लेकर उसने कैसे कैसे सपने बुने थे सब धरे रह गए हम लोगों ने भी उसके लिए बड़ी उचाई की कलपना की थी पर सब ब्यार्थ हो गई अपनी पुष्टनी दुकान से दीदी ने हीरे जैसे दामात के लिए हीरे की अंगूठी खरी दी एक बड़ी सी चांदी के ट्रे में भी रखी गई मधू का सैट तो बन का तयार था उसकी सास के लिए तीन तोले के मंगल सुत्र का ओर्डर दिया गया दुकान से उतरते हुए दीदी भीद भरे अंदाज में बोली सास पिटारा ऐसे भीजूंगी कि देखना आँखे फटी की फटी रह जाएंगी दीदी उस समय उत्साह की मूर्ती बनी हुई थी शादी का जैसे उन पर नशासा चड़ गया था उनका बस चलता तो शायद उस दिन पूरा वाजार ही खरीद लेती जब पर्स में सिर्फ किराई की लाइक पैसे बचे रहे तभी उन्होंने अपनी खरीदारी बंद के इतनी जोखिम के साथ उन्हा घर अकेले भेजने का साहस नहीं हुआ मैं भी साथ हो ली, मधू से मिलने का भी मन हो रहा था घर एकदम सुनसान था, मधू रहते कमरे में इतना सननाटा आश्चर्य था, 24 गंटे चीखता ट्रांजिस्टर और उसके सुर में सुर मिला कर गाती मधू ये तो दीदी के घर के इस्थाई प्रतीक थे, मधू घर में नहीं है, अपने कमरे में होगी दीदी ने बताया, और फिर एकदम याचना भरी सुर में कहने लगी तेरे हाथ जोडती हैं गुसम, उसके पास जाकर कुछ ऐसी वैसी बात मत कहना वो पहले ही मूप फुलाए बैठी है, अब तुम उसके गुस्ते को हवा मत देना अपन साधरन लोग हैं बहन, बहुत उच्चे सपने देखना हमें शोबा नहीं देता दीदी, सपने देखने पर तो तुम प्रतिवन नहीं लगा सकती, बाकि तुम अपने मन की कर रही हो सपनों से जिंदिगी नहीं चलती रे, क्या सभी सपने पूरे हो जाते हैं, अब इसी को ले लो हर साल इतने लोग परिक्षा देते हैं क्या सभी पास हो जाते हैं फिर उसी आशा में उमर बढ़ाने से फाइदा इतना अच्छा रिष्टा रोरोस थोड़े ही मिलता है दीदी की बात में कोई खास बजन नहीं था पर उनके स्वर का गीलापन मुझे चूग गया उन्हें आश्वस्त करके ही मैंने मधू के कमरे में पाऊं दिया अपनी मेज के पास गुमसुम बैठी मधू सूनी आखों से खिड़की के पार देख रही थी सामने फ्रांस की जाराज्य करांती का इतिहास खुला पड़ा था उसके पन्ने हवा में फड़ फड़ा रहे थे हेलो हनी मैं उसे बाहों में भरकर बोली तुम तो बड़ी चुपी रुस्तम निकली चुपके चुपके सरताई कैड़ा और हमें हवा भी नहीं लगने दी उत्तर में मधू ने दो बून आशू टपका दिये बस धत पगली ऐसे रोते हैं कहीं मैंने उसे पुचकारते हुए कहा पर मन जाने कैसा हो आया दीदी मधू तो रो रही है मैंने दीदी के पास बैठते हुए कहा शादी की बाद सुनका सभी लड़कियां रोती है दीदी ने निरलिपत भाव से मुझे चाय का कप पकड़ा दिया तुम भी रोई थी हम भी रोई थे तुम क्यों रोई थी याद है दीदी कॉलेज जाने का तुम्हारा अर्मान मन में रह गया था अम्मा बाबु जी ने कहा था कि तुम्हें बीए करा देंगे तो हम लड़का कहां से लाएंगे आज वही अन्याय तुम अपनी बिटिया के साथ कर रही हो पीडियां बदल गई पर हमारी माननेताए वहीं की वहीं है हम उन्हें अम्मा बाबु जी कहते थे बच्चे हमें मम्मी पापा कहते हैं बस इतना ही फरक आया है बागी सर्व वैसे का वैसा ही है वैसा का वैसा कहां है मेरी लड़की डवल एमे है मैंने जो सहा है उसका दस्मा हिस्सा भी मैंने उसकी हिस्से में नहीं आने दिया और फिर जैसे अतीत में खोटे हुए बोली उस समय मैं क्यों रोई थी जानती हो सगाई के बाद मेरा गाना वजाना छुडवा दिया गया था मेरी सास इसके लिए खास हिदायत कर गए थी जब तक वा जीती रही मुझे कभी गुनगुनाने भी न दिया अब तो खेर मेरी आवाज ही मर गई है इसलिए मैंने मधू को कभी नहीं टोका उसकी दादी गालिया निकालती रही पापा तो हमेशा ही बरसते रहे पर मैं हमेशा उसका बचाव करती रहे मेरा गलाग होट दिया गया कोई बात नहीं पर लड़की का अन्याय नहीं होने दूँगी मैंने तो मधू की सास से साफ साफ कह दिया है मैं पिछली पीडी की थी इसलिए मन मार कर जी गई मेरी लड़की से या न हो सकेगा मैं दीदी का तम-तमाया चहरा देखती रह गई बक्ति ने उनके घाव भड़ दिये हैं पर टी सब भी भागी थी प्रसंग छिरते ही उनकी वा पीड़ा सतय पर आ गई मुझे चुप देखकर ममता भरे स्वर में बोलें तुझे मदू की पढ़ाई की चिंता है न देख भाग्य में बिद्या होगी तो पढ़ ही लेगी वैसे बेलोग बड़े समझदार है अब रहने भी दो दीदी शादी की बाद पढ़ना क्या होता है मुझसे पूछो सारा घर जैसे आप पर पहरा देता है एहसान जताता है और अगर बदकिस्मती से कहीं फेल हो गए तो बस सारी जिंदी की ताने सुनते ही बित्ती है दीदी के घर से लोटते ही मन विहद अदास था उनकी मौन विथा का एका एक साक्षा का हो जाने से मैं चौक गई थी अंजाने ही मेरे अपने ही कुछ घाव हरे हो गए थे और इन सबसे उपर था मदू का आंसू भीगा चेहरा जो किसी तरह आखों से हटता ही न था सच अगर हमें अपने बच्चों के पंख कुतरनी ही होते है तो पहले हम उन्हें आकांख्षाओं का आकाश देती ही क्यों है घर में प्रवेश करते हुए डर रही थी कि सबके मूँ फूले होंगे पडोस से चाविले का घर खोलना ना बच्चों को अच्छा लगता है ना उनके पापा को सबके स्वागत में मेरा दरवाजे पर मिलना जैसे जरूरी है लेकिन घर में मौसम खुश रवार था वातावरण से प्रसनता की महका रही थी चलते समय दीदी ने जबरदस्ती एक मिठाई का पैकिर थमा दिया था मिठाई और मदू की शादी की खुशकबरी एक साथ पाकर जनता और भी खुश हो गई आश्चा दे तो तब हुआ जब स्रीमान जी भी मेरे सामने काजू की बरफी का टिबा खुलकर खड़े हो गए लो स्रीमती जी तुम भी हमारी और से मूँ मीठा करो तुम्हारी बिटिया भी जंडे गाड़ कर आई है अच्छा मैंने खुशी से डगमगाते हुए पूछा तुम्हारी बिटिया को मदरास कला केंदर की स्कॉलर्शिप मिली है किसलिए? भरतनाटियम के क्या कहते हैं उसे? हाँ गहन प्रसिक्षन के लिए अब हमारी लाड़ो तीन साल तक मदरास में रहेकर बड़े-बड़े महार्थियों से प्रसिक्षन प्राप्त करेगी ओ मम्मा, I am so happy शीतल फिर एक बार मुझसे जूलने को थी कि मैंने उसे सक्ती से अलग कर दिया और उसी सक्त लहजे मैं उसके पिता से पूछा तीन साल तक मदरास में रहेगी और इसकी पढ़ाई का क्या होगा अरे भई पढ़ने के लिए ही तो जा रही है बताया ना गहन प्रसिक्षन के लिए जा रही है अरे वहाँ यह कोई पढ़ाई है अच्छा भला तो नाच लेती है अब और प्रेसिक्षन लेकर क्या करेगी B.A.M.A. करके ही कोई क्या कर लेता है जरा इस बात पर तो गौर करो कि 810 लोगों ने फॉर्म भरे थे उन में से केवल 10 को चुना गया है और उन 10 भाग्यशानी लोगों में तुम्हारी बिटिया भी एक है कब भरे गए थे फॉर्म किस से पूच कर भरे गए थे आवेश से मेरा गला ही रुंद गया इतना एकसाइटिड क्यों हो रही हो इतना बड़ा कदम क्या वो अपने मन से उठाएगी मैंने भरवाया था और शायद तुम्हें बताया भी था गलत मुझे बताया होता तो मैं कभी भी हाँ नहीं करती मैंने तुसे डॉक्टर बनानी का सपना देखा था छी मैं नहीं बनूँगी डॉक्टर मुझे वह चीर फार जराबी अच्छी नहीं लगती शीतल ने ऐसे मुँ बनाया जैसे उसे उपकाई आ रही हो तुम्हें तो बस पेरों में घुंगरू बांद का मटक न अच्छा लगता है मैंने उससे भी बुरा मुँ बना कर कहा ये अच्छी जबर्दस्ती है शीतल के पिता सहयता के लिए दौड पड़े अगर उसकी दिल चस्पी मेडिकल प्रोफेशन में नहीं है तो ना सही दुनिया में और भी तो विद्ध्याएं है कि बस नाचना ही रह गया है पर ममा इसमें गुराई क्या है देखो वे गंबीर होकर बोले बच्चों पर अपनी पसंद नापसंद लादने के दिन अब गए अब हमें उनकी रुची का भी ध्यान रखना चाहिए और कैसे ध्यान रखा जाता है मैंने चिड़कर कहा इसके लिए हमने ट्यूटर रखे महेंगी पोशा के सिल्वाई रियास के लिए टेप रिकॉर्डर खरीदा बच्चों के शौक के लिए हम कब पीछे हटे हैं बलकि अपनी हैसियस से कुछ जादा ही करते रहे हैं पर इसका मतलब यह थोड़े ही है कि सब को छोड़कर इसी में जोट जाओ रुपया भी फूंको और साल भी बिगाड़ो देखो शौक अपनी जगए है केरियर अपनी जगए डान्स सरिफ शीतल का शौक या होबी नहीं है गुसुम वा इसे अपना केरियर बनाना चाहती है वा हक क्या बात है कल को उसकी शादी भी करनी है की नहीं यह शादी की बाद वीच में कहां से ले आई क्यूं? कुछ गलत कहा मैंने कल को लड़के बाले पूछेंगे तो अपने पास कुछ जवाब देने को तो होना चाहिए न कि यही कह देंगे कि साहब लड़की पड़ी लिखी है बस नाच ना जानती है वा क्या कहते है? गहन प्रसिक्षन प्राप्त है बहुत अच्छा लगेगा ना यह कहते हुए कम से कम मुझे तो बुरा नहीं लगेगा और इस बात को सुनने के बाद कितने लड़के शादी के लिए तैयार होंगे? तो मैं शंदिया क्यों हो रहा है? इसलिए कि मैं हिंदुस्तानी लड़कों की मनो बृत्ती को आपसे ज़्यादा समझती हूँ मैं जानती हूँ कि अपने को अत्याद उन्हें कहने वाले युग की पत्नी को स्टेज पर नास्ते नहीं देख सकते कला के प्रशंता करना एक बात है कलाकार से शादी करना दूसरी बात शादी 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 शीतल एकदम चीक पड़ी बंद करो ममा बोर हो गई हूँ मैं क्या लड़की के केरियर की यही एक आखरी शर्त है शादी ओ गौड हाँ यही आखरी और आनिवारे शर्त है मैंने कहा और दोनों हातों से अपना चेहरा धाप लिया मेरी प्रगति शीलता करना काव किसी ने फाड कर फैक दिया और मुझे अपने चेहरे पर शर्मा रही थी दोस्तों अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी द्वारा लिखी हुई कहानी आखरी शर्त अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें धन्यवाद